आइए जानते हैं आज की कुछ प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय खबरों को। उससे पहले एक नजर आज के हेडलाइंस पर। एक एक कर हाथी से उतर रहे मायावती के सिपह सालार रितेश पांडे के बाद अब सांसद का भी नंबर। तेजस्वी ने नीतीश पर साधा निशाना तो सम्राट चौधरी ने दिया करारा जवाब। अगले तीन महीने मन की बात पर ब्रेक, PM मोदी ने खुद बताई वजह। समंदर में डूबी द्वारिका नगरी तक पहुँचे PM मोदी, आराधना कर बोले ये दिव्य अनुभव। डब्ल्यूटीओ की वजह से नहीं मिल रही एमएसपी की गारंटी, किसानों ने चलाया जागरूकता अभियान। बिना ड्राइवर के ही चलने लगी मालगाड़ी, कठुआ रेलवे स्टेशन पर मचा हड़कंप। यमन में हूती विद्रोहियों के 18 ठिकानों पर बड़ा हमला, अमेरिका सहित सात देशों की फौज ने मिलकर किया अटैक। इजरायली सेना का गाजा के रफाह में एयर स्ट्राइक, एक ही परिवार के आठ लोगों की मौत। शाहिद कपूर ने क्यों छोड़ी थी आमिर खान की रंग दे बसंती, हुआ अफसोस। और तीसरे दिन का खेल खत्म, भारत ने बिना कोई विकेट खोए बनाए 40 रन, अब चौथे दिन बनाने होंगे एक सौ बावन रन। आगामी लोकसभा चुनाव से पहले बहुजन समाज पार्टी को पूर्वांचल में बड़ा झटका लग सकता है। उसके जौनपुर सांसद श्याम सिंह यादव कांग्रेस में शामिल हो सकते हैं। उन्होंने आज आगरा में राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा में शिरकत की। श्याम सिंह यादव संसद के बजट सत्र के दौरान राहुल गांधी से मिले थे। वह संसद भवन से राहुल के साथ उनकी गाड़ी में बैठकर 10 जनपथ स्थित उनके आवास गए थे। इससे पहले श्याम सिंह यादव के भाजपा में भी शामिल होने की अटकलें थी, जब उन्होंने केंद्रीय बजट और यूपी सरकार के बजट की तारीफ की थी। श्याम सिंह यादव की बसपा से बगावत की अटकलें 2022 से ही लगाई जा रही है, जब वह कांग्रेस की भारत जोड़ो न्याय यात्रा में शामिल हुए थे। बिहार में एनडीए सरकार के गठन के बाद लगभग एक महीने पूरे होने के बाद भी कैबिनेट विस्तार नहीं होने पर तेजस्वी यादव ने सीएम नीतीश कुमार पर निशाना साधा है। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने कहा कि नीतीश कुमार अब मुख्यमंत्री पद पर रहकर उब चुके हैं और उनका काम में मन नहीं लग रहा है। उन्होंने कहा, बिहार की जनता भी नीतीश कुमार से उब चुकी है। के के पाठक जैसे अधिकारी मुख्यमंत्री की बात नहीं सुन रहे हैं। उन्होंने कहा, जीतन राम मांझी ने बिल्कुल सही बात कही है। चार विधायक वाली मांझी की पार्टी के बदौलत ही नीतीश कुमार मुख्यमंत्री हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने मासिक रेडियो कार्यक्रम मन की बात के 110वें एपिसोड के जरिए लोगों को संबोधित किया। इस दौरान प्रधानमंत्री ने तीन लोगों से फोन पर बात भी की और विभिन्न सरकारी योजनाओं के संबंध में उनके अनुभवों को जाना।
PM मोदी ने प्राकृतिक खेती के महत्व को रेखांकित करते हुए कहा कि केमिकल से हमारी धरती माँ को जो पीड़ा हो रही है, उसे बचाने में मातृ संस्था का बड़ा योगदान है। उन्होंने कहा कि देश के कोने कोने में महिलाएं अब प्राकृतिक खेती को विस्तार दे रही हैं। प्रधानमंत्री ने कहा, वह अगले तीन महीने तक अब मन की बात कार्यक्रम को नहीं कर पाएंगे। उन्होंने कहा, मन की बात में देश की सामूहिक शक्ति की उपलब्धि की बात होती है। ये एक तरह से जनता का जनता के लिए जनता द्वारा तैयार होने वाला कार्यक्रम है। अब अगले तीन महीने मन की बात का प्रसारण नहीं होगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गुजरात के द्वारका में समुद्र में गहरे पानी के अंदर गए और उस स्थान पर प्रार्थना की जहां जलमग्न द्वारका नगरी है। उन्होंने कहा कि इस अनुभव ने मेरे सामने भारत के आध्यात्मिक और ऐतिहासिक जड़ों के साथ एक दुर्लभ और गहरा संबंध प्रस्तुत किया। PM मोदी ने पानी के अंदर द्वारका नगरी को श्रद्धांजलि अर्पित की। वह अपने साथ भगवान श्री कृष्ण को अर्पित करने के लिए समुद्र के अंदर मोर पंख लेकर गए थे। PM मोदी ने एक्स पर एक पोस्ट में लिखा, पानी में डूबी द्वारिका नगरी में प्रार्थना करना बहुत ही दिव्य अनुभव था। मुझे आध्यात्मिक वैभव और शाश्वत भक्ति के लिए एक प्राचीन युग से जुड़ाव महसूस हुआ। भगवान श्री कृष्ण हम सभी को आशीर्वाद दें। पंजाब और हरियाणा सीमा पर किसानों का विरोध प्रदर्शन तेरहवें दिन में प्रवेश कर गया है। कृषि संघ किसानों से शांत रहने और शांति के साथ एमएसपी कानून के लिए लड़ाई जारी रखने की अपील कर रहे हैं। किसान यूनियनों ने शंभू और खनौरी सीमा पर वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन को लेकर आज एक सेमिनार आयोजित किए थे। इस दौरान यह चर्चा की गई कि वैश्विक संगठन किस तरह विकासशील अर्थव्यवस्थाओं में एमएसपी की अवधारणा को प्रभावित कर रहा है। इंडिया टुडे टीवी से बातचीत में बीकेयू एकता सिद्धूपुर के अध्यक्ष जगजीत सिंह डल्लेवाल ने बताया कि कैसे डब्ल्यूटीओ की नीतियां भारतीय किसानों के लिए एक मजबूत फंदा बन रही है। किसान नेता ने कहा, हमें केंद्र सरकार से पांचवी बार हमारी मांगों पर बात करने के लिए कोई प्रस्ताव नहीं मिला है। उन्होंने बताया, हम देखेंगे कि वे क्या प्रस्ताव देते हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि इसके आने से पहले इस पर चर्चा करना सही है। कठुआ रेलवे स्टेशन पर एक बड़ी लापरवाही सामने आई है। यहां रुकी एक मालगाड़ी ढलान के कारण बिना ड्राइवर के अचानक पठानकोट की ओर चलने लगी। यह देखकर हड़कंप मच गया। सूचना मिलने के बाद ट्रेन को मुकेरिया पंजाब में ऊंची बरसी के पास रोका गया। डिविजनल ट्रैफिक मैनेजर जम्मू का कहना है कि मामले की जांच शुरू कर दी गई है। बताया गया है कि ट्रेन 70 से 80 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ रही थी। सूत्रों के मुताबिक जैसे ही रेलवे के अधिकारियों को इस मामले की जानकारी दी गई तो हड़कंप मच गया। आनन फानन में कठुआ रेलवे स्टेशन में से एक मालगाड़ी बिना लोकोमोटिव पायलट के पठानकोट की तरफ निकली। बिना लोकोमोटिव पायलट के ट्रेन को रोकने के लिए रिकवरी इंजन भेजा गया। काफी जद्दोजहद के बाद जब बिना ड्राइवर के दौड़ रही मालगाड़ी मुकेरिया पंजाब में ऊंची बरसी के पास रुकी तो लोगों ने राहत की सांस ली।
यमन में हूती विद्रोहियों के ठिकानों पर अमेरिका और ब्रिटेन ने मिलकर बड़ा हमला किया है। अमेरिकी सेंट्रल कमान ने कहा कि यमन की राजधानी सना में हूती के ठिकानों को निशाना बनाकर ये हमले किए गए हैं और इस दौरान 18 ठिकानों को निशाना बनाया गया है। अमेरिका ने कहा कि हूती आतंकी मालवाहक जहाजों पर हमला कर रहे थे और यमन को जो मानवीय मदद दी जा रही है, उसे भी रोकने का प्रयास कर रहे थे, इसलिए हमने उन पर हमला किया। ब्रिटिश और अमेरिकी फौजों के अलावा Australia, Bahrain, Canada, Denmark, Netherland और न्यूजीलैंड की फोर्स ने भी इस साझा हमले को अंजाम दिया। गाजा के रफाह में जमीनी सैन्य अभियान चलाने की तैयारी कर रहे इजरायल ने हवाई हमले किए हैं। मिस्र और गाजा की सीमा पर मौजूद रफाह में हुए एयर स्ट्राइक में कम से कम आठ लोगों की मौत गई, मौत हो गई, जबकि दर्जन भर लोग घायल हो गए। मरने वालों में तीन महिलाएँ और दो पुरुष हैं। प्रत्यक्षदर्शियों के मुताबिक इजराइल ने एक घर को निशाना बनाया जिसमें विस्थापित हुआ एक परिवार रह रहा था। पिछले साढ़े पांच महीने से जारी इजरायली सैन्य कार्रवाई से गाजा की 23 लाख की आबादी में से 80 फीसदी लोग बेघर हो गए हैं। लोग अपनी जान बचाने के लिए रफाह में शरण लिए हुए हैं। बॉलीवुड एक्टर शाहिद कपूर की पहचान अब बदल चुकी है। वो महज चॉकलेट बॉय नहीं रह गए हैं, उन्होंने कई डार्क सेट्स कैरेक्टर भी किए हैं। अपने लगभग दो दशक के करियर में शाहिद ने कई फिल्में छोड़ी, वहीं कई ऐसी फिल्में भी रही जिनके हाथ से जाने का उन्हें काफी अफसोस हुआ। ऐसी ही एक फिल्म थी आमिर खान की रंग दे बसंती। शाहिद ने बताया था कि इसके नरेशन के दौरान वो रो पड़े थे। देशभक्ति थीम और कहानी वाली रंग दे बसंती फिल्म आज भी दर्शकों की फेवरेट मानी जाती है। जाहिर है ऐसी फिल्म का अगर ऑफर मिले और एक्टर उसे ना कर पाए तो रिग्रेट होगा ही। शाहिद को भी हुआ। उन्होंने नेहा धूपिया के पॉडकास्ट में रिवील किया उन्हें इस फिल्म के ऑफर को रिजेक्ट करना पड़ा था। शाहिद ने डिटेल शेयर करते हुए बताया कि उन्हें करण सिंघानिया का रोल ऑफर किया गया था, जो कि बाद में सिद्धार्थ के हाथ लगा। शाहिद डेट्स इशू की वजह से वो फिल्म नहीं कर पाए थे। तीसरे दिन का खेल खत्म हो गया है। भारत ने बिना कोई विकेट खोए 40 रन बना लिए हैं। स्टंप्स के समय रोहित शर्मा 24 और यशस्वी जायसवाल 16 रनों पर नाबाद लौटे। अब भारत को जीत के लिए चौथे दिन एक सौ बावन रन और बनाने हैं। इससे पहले इंग्लैंड की टीम दूसरी पारी में सिर्फ 145 रनों पर सिमट गई। ऐसे में भारत को एक सौ बिरानवे रनों का लक्ष्य मिला। भारत के लिए दूसरी पारी में रवि रविचंद्रन अश्विन ने पांच और कुलदीप यादव ने चार विकेट झटके। टीम इंडिया का स्कोर बिना किसी विकेट के सैंतीस रन हो गया है। रोहित शर्मा 24 गेंद में चार चौकों की मदद से 24 और यशस्वी जायसवाल 12 गेंद में एक चौके के साथ 13 रन पर हैं। भारत को अब जीत के लिए सिर्फ 155 रन बनाने हैं।